पिछली बार हमने देखा कि किस तरह से हमारा हीरो वर्ट रेगिस्तान के भमर में फंसकर एक अजीब दुनिया में पहुँच गया वहां उसने एक सेज नाम की सेंटियन्ट की जान बचाई वर्ट सेज को लेकर पृत्वी पर लौट तो गया लेकिन क्या सेज पृत्वी पर सुरक्षित रह पाएगी वैंडल्स के होते हुए क्या पृत्वी खुद सुरक्षित रह पाएगी देखते हैं आगे सेज, तुम ठीक तो हो ना? पोर्टल का सफर सेंटियन्स को कमजोर बना देता है या दाश चली जाती है और तुम्हारी प्रत्वी का सफर शायर बहुत दूर का सफर था मेरे लिए मुझे हाइबरनेट करना होगा यह लॉकिट की ट्रिक तो सीख नहीं वड़ेगी सेज, सेज! मैं लो बेस्मेंट में हूँ पर मेरी गराज में तो लो बेस्मेंट है यह नहीं सॉरी पर मैंने बना ली वाव! वाव! मेरा सीक्रिट अंडरग्राउंड केव अब लग रहा है बिलकुल हीरो की तरह सेंटियन्ट बेस नैनो टेकनोलोजी यह बेस उसी टेकनोलोजी से बना है जिससे हमने मल्टिवर्स बनाया था तो यह सारे बैटल जोन्स तुम्हारी लोगों का करा धरा है हाँ लेकिन हमने नहीं सोचा था कि हमारी टेकनोलोजी खत्रे में होगी वैंडल्स और सार्क ने सारे सेंटियन्स को मिटा कर हमारी दुनिया पर कबजा कर लिया वैंडल्स तो जानवर है जिनका लीडर वो शेर है कैलस जबकि सार्क उन ओर्डर्स पर चलते हैं जिन्हें जैमरिक देता है उन्हें ना दिमाग है ना फीलिंग्स इन दोनों की लड़ाई को पृत्वी तक पहुँचने में ज्यादा समय नहीं लगेगा ऐसा नहीं होगा मैं हूँ न तुम्हारी बहादुरी पर कोई शक नहीं लेकिन तुम्हें मदद की जरूरत होगी और इसलिए मैंने तुम्हारे साथ ही चुने हैं अह साथ ही नहीं वर्ट अकेला ही लड़ता है एक मुठी की ताकत पांचों उंगलियों से होती है और इस लड़ाई को लड़ने के लिए हमें तुम्हारे अलावा चार शक्तियां और चाहिए रुको मुझे नया खत्रा नजर आ रहा है मैं अभी जाता हूँ याद रखना वर्ट बैटल जोन में जाकर बैटल की को सुरक्षित वापस लाना है और फिर पोर्टल को लॉक करना है गॉरेट दुश्मन की बैट बचाओ पैटल की ले के आओ पहुच गया एक दो तीन मैन वसेज मशीन तो ये है साथ रोबोट्स मेरी गाड़ी से तूर रहना अब मेरी बारी सेबर तुमने तो इनका कचुमबर बना दिया पैरल की आ जाओ मेरे पास चलो सेबर घर जाने का वक्त आ गया है पोर्टल की रास्ते में रुकावट वाव इसे कहते हैं लाक साथ से दुश्मनी पतलब सेमरिक से दुश्मनी शायद यही सेमरिक है हमारे लिए आपके क्यो अदूस है बास इसके लिए जो भी जिम्मेदार है उसे टर्मिनेट करो और बैटल की को हासिल करके मेरे हवाले करो यह स्पोर्स सेमरिक इस रोबो ब्रिगिट को हराने के लिए शायद एक आदमी काफी नहीं होगा और इसी लिए वर्ट ये रही तुमारी टीम ये है अगूरा जीते की तेजी लोमड़ी की चाला की और फुल आउन स्टार ये है जून है तो सबसे छोटा लेकिन इस छोटे पैकेट का धमाका बड़ा है यहाँ पर नहीं है कोई लड़ू या मेवा ये है शर्मन और स्पिनर जुड़वा है लेकिन एकदम अलग जैसे दिन और रात एक हूमन कम्प्यूटर है तो दूसरा समझो हैकर नहीं हमें घर ले जाओ मैं करूंगा तुम्हारी सेवा अरे देवा इस जगह को तो गूगल भी नहीं सर्च कर पाएगा अब उनको तो कहा दाया आपे रेस करने का है और तेरे को यहां है मिक्स्ट मार्शलाच का मुकाबला है अब उनको उल्लू बनाया है यह को नहीं सारे गम है यह लोग तो बत्तमीज है और यह स्टान्फर्ड डांसिंग का फैन है और म्यूजिक उसकी रग रग में बसा है तो क्या तुम सब को हमारे पार्टी में इन्वाइट किया है बैक अब होता तो अच्छा होता शाग भाईयो यहां कोई पार्टी वाड़ी नहीं होने वाली है सब अपने अपने रास्ते वापस चले जाओ बैटल की टून कर लाओ अफ वोट अब तुझे ही कुछ करना मैं कुछ महसूस कर रहा हूँ बैटल की उस और्गानिक के बास है ओ हो वो हूँमन भाग देना पाए अपना कमाल दिखाऊ सेबा येलो सब यूमन को कुछर देगा सच में नहीं देखो मेरे मूज गाइज रॉफ एंड रोल जल्दी से इंटेन के डिपो को री सैगल करने मेरी मदद करो हा क्यों नहीं येलो स्टील का सर है स्टील के डिपे तुम्हें तो हमारे सेवा करनी चाहिए बज क्या बैंड गोल गोल रानी अभियार दिला तो नानी जेबा ये अपुन का है पंगा नहीं लेने का ये हुआ गोल क्या ये है मेरी टीम तुम सब का शक्रिया तुम सब ठीक हो तु है कॉन और रोबोर्ट से तेरा क्या कनेक्शन है और तुम आए कहां से वहां पुझे सिर्फ इतना बताओ कि मुझे नया स्टीरियो बॉक्स कौन देने वाला है शांत हो जाओ दोस्तों क्यों नहां मेरे गराज में चले और वहां सेज तुम्हें सब क कोई भाई है क्या तो तुम एक एलियन हमें इस रेगिस्तान में इसलिये लेकर राई हो ताके हम खतरनाक जानवोरों से और रोबोर्ट से लड़े बिल्कुल ठीक कहा पर आपुने क्यों क्यों कि तुम सब में वो शक्तिया हैं जिन की मुझे तलाश थी और तुम सब मुठ तो कौन देगा साथ गर इस से अप उनका घर बच जाएगा तो अप उन देर साथ हैं हम भी बिल्कुल सही सोचेंगे गाड़ी के साथ डैक भी फिर भी और जोर से क्राकबोरो और याद रहे लडाई में दुश्मन से हम दर दी मतला भार कैपटन केलस मैंने मेरे इस नए अविश्कार पर सार्क ट्रांस्मेशन को पकला है जिसमें नया गरह मिला है देखिए वही मानो हम उसके गरह को तैसनेस कर देंगे मेरे बिस साल के मैनत चूर हो गई चार गाड़िया और चार शक्तिया अभी बाकी है जूम तुम एक बहतरीन मुई थाइफ फाइटर हो इसलिए तुम टीम के स्काउट बनोगे क्या सवारी है या इसे मैं कहूंगा चौर यानी तुम ही सवारी पसंद आई अगोरा क्योंकि तुम्हें रेसिंग पसंद है इसलिए तुम बनोगी स्पेशल ओपरेशन्स ओफिसर आप उनकी टैंगलर एक तम जकास शर्मन तुम्हारे पास अकल भी है और ताकत भी और स्पिनर हैकिंग में तुम्हारा हाथ कोई नहीं पकड़ सकता इसलिए तुम दोनों टीम के टैक्टिकल और टेक सपोर्ट बनोगे यहुना बास हमारी बस्टर स्टैन्फर्ट तुम म्यूजिक के एक्सपर्ट हो और इसलिए तुम हमारे सॉनिक और अल्ट्रसॉनिक वेपन्स एक्सपर्ट बनोगे क्या कहूँ बुमा नहीं पुल्सेटर नहीं रीवर्ब पोपेक्ट और वर्ट तुम्हारी बहादुरी और खत्रों का सामना करने की हिम्मत तुम्हें बनाती है टीम लीडर तुम सब कहलाओगे दु बैल फोर्स फाइव अम लेकिन हम तो है सेक्स यह कैसा मिक्स यह टीम पांच कार्स की है पूरा गूगली था तो तुम यह कह रहे हो कि एलियन्स की फाइट से फ्री हो जाएंगे जब मेकानिक्स बनके कार रिपेर करते रहेंगे तब हाँ इससे किसी को शक नहीं होगा मैं तो कहता हूँ अपने कार्स लेकर भाग चलते है इस रेगिस्तान से क्या कहते हो अर पृत्वी को सार्क और वैंडल्स के हवाले करना है क्या अब उन तो पृत्वी को बचाएगा अहां पर जॉन्स ने कॉन बचाएगा वर्ट वीला शेरिफ जॉन्सन हम यहां सिर्फ खाना खाने आया है सच में तीन मिनिट में नया पॉतल खुलेगा तीम रपीट ये कैसी आवाज ये जरूर कोई एलियन टेकनोलोजी है रिलाक्स जीग ये तो हमारी नही घडिया है पृत्वी की टैक वाली ये मत भूला कि मेरी निजर त चलो साथियो चलते हैं मैं कह रहा हूँ ये जरूर एलियन जी है भाप गय हाँ मैं तुम्हे बता रहा हूं ग्रेश जल्द ही पृत्वी पर एलियन अटैक करेंगे हाँ सार्क अटाक के लिए पयाँ वंदल्स पॉर्टल की आर्बिल्स पाइव तुम्हारी शक्तियों को इस्तिमाल करने का समय आ गया है खुली मुठी को बंद करने का समय आ गया है टीम की ताकत इसी में है चद्यभटे सेज हम तयार है पैरल पॉस फाइव चुडाएंगे दुश्मन के छके कर दो लोज भाएंगे लाएंगे श character 1 झाल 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 झाल